Hey cells, कैसे हो आप सब? I hope सब बहुत मस्त होंगे, सबकी पढ़ाई भी काफ़ी मस्त चल रही होगी। मैं हूं आपकी अपनी Khushboo ma'am, biology master teacher at Vedantu. आप सबका स्वागत करती हूं on Vedantu class and nine class nine channel पे, जो कि स्पेसिफिकली मेरे नाइन्थ ग्रेडर्स के सेल्स के लिए है। तो भाई आपका थोड़ा सा एग्जाम की प्रिपरेशन को ईज आउट करने के लिए आज मैं आपके लिए ऐसा सेशन लेके आई हूँ जिसमें आप अक्सर ना परेशान रहते हो कि मैम कौन से डायग्राम इंपॉर्टेंट है, आएंगे कि नहीं आएंगे। तो ऐसे ही फाइव मोस्ट रिपीटेड डायग्राम्स आज मैं आपको बताने वाली हूँ फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ से। तो मेक श्योर करना कि आप स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरे सेशन को वॉच करो, वो डायग्राम सारे जानने के लिए जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चलो तो let's begin with our session. तो वेरी फर्स्ट डायग्राम जो आपका बहुत इंपॉर्टेंट है वो है एनिमल एंड प्लांट सेल का। भाई एनिमल एंड प्लांट सेल ये दोनों ही अक्सर पूछ लिए जाते हैं। देखो सिमिलरली बिल्कुल ऐसा ही नहीं बनाना होता है, ठीक है, बिल्कुल एकदम डिट्टो सेम टू सेम नहीं बनाना होता है, थोड़ा सा इधर उधर कर सकते हो आप, ठीक है। कैसे इधर उधर कर सकते हो एक बार वो देख लेते हैं, ठीक है। हम देखो ये है एनिमल सेल, तो जरूरी नहीं बिल्कुल ऐसा ही स्ट्रक्चर हो, एक सर्कल भी बना सकते हो आप, ठीक है। एक आपने सर्कल बना लिया, अब सर्कल के अंदर हमें क्या एक बड़ा सा न्यूक्लियस बनाना है, भाई बना लो एक न्यूक्लियस, ठीक है। एक न्यूक्लियोलस बनाना है जो डार्क सा मटेरियल यहाँ पे डेंस, ठीक है, ये आपका जेनेटिक मटेरियल हो गया, ठीक है। अब हमें पता है कि न्यूक्लियस के अंदर, सॉरी न्यूक्लियस के साथ साथ उसका क्या प्रेजेंट होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी प्रेजेंट होता है। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बना लो इस तरीके से, कंटिन्यूएशन में होता है, ठीक है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ऐसे बना लो, ठीक है, इस तरीके से, है ना। ऐसे ही आपको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम शीट्स के शेप में बना लेना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक डायग्राम नहीं बनाना होता है, हमें बस ऐसा शेप बनाना होता है जिससे हमें पता चल सके कि वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। ये मेरा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया। एक मैंने बना लिया माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, एक मैंने बना लिया माइटोकॉन्ड्रिया इस तरीके से। देखो एनिमल सेल के अंदर बिल्कुल ditto same to same mitochondria आप नहीं बना पाओगे, तो आप डबल मेम्ब्रेनस बना करके पेंसिल के फॉर्म, पेंसिल की हेल्प से ऐसे बना लेना, ठीक है। अब क्या बनाना होता है, गोल्गी बॉडीज बनानी होती है, भाई गोल्गी बॉडीज बना लो यहाँ पे इस तरीके से। इस तरीके से तो होती ही है गोल्गी बॉडीज अपनी स्टैक लाइक स्ट्रक्चर में, ये इस तरीके से, है ना, बन गई गोल्गी बॉडीज, ठीक है। वैक्यूल्स बना लो छोटे छोटे, ठीक है। उसके बाद क्या बना लो, लाइसोसोम्स बना लो, ठीक है, और कुछ बचा, लाइसोसोम्स बना लिए, राइबोसोम्स अभी हम बनाएंगे, माइटोकॉन्ड्रिया बना लिया, rough endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum उसी में बनाएंगे, साइटोप्लाज्म को हमको बस मेंशन करना है। अब पेन ले लेते हैं हम दूसरा, क्यों? क्योंकि हमको अंदर के बहुत सारे स्ट्रक्चर बनाने हैं। देखो ये हो गया हमारा क्या, अब ये पेन दिखेगा नहीं, सॉरी, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, ये हो गया माइटोकॉन्ड्रिया, ये हो गया हमारा लाइसोसोम्स, ये हो गए हमारे वैक्यूल्स छोटे छोटे, ठीक है। उसके बाद इसके ऊपर बहुत सारे राइबोसोम्स बना लो, एक साइड पे राइबोसोम्स बना लो, एक साइड पे खाली रहने दो, ठीक है। ये मैंने खाली रहने दिया, तो ये क्या हो गया हमारा आरईआर हो गया, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और ये हमारा क्या हो गया, एसईआर हो गया, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। ये हो गया हमारा क्या, न्यूक्लियस, ठीक है। न्यूक्लियस के अंदर ये हमारा हो गया न्यूक्लियोलस, ठीक है। इसमें जो लिक्विड फॉर्म प्रेजेंट होता है उसको हम साइटोप्लाज्म बोलते हैं, ठीक है। और बाहर हमारी क्या प्रेजेंट होती है, सेल मेम्ब्रेन, ठीक है, सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट हो गई। और ये हमने क्या बनाया था, गोल्गी अपरेटस, तो जीए मेंशन कर दो, बस हो गया, लो बन गया। इसी तरीके से बनाना होता है, एग्जैक्टली सिमिलर बुक की तरह नहीं बनाना होता है, हमें बस इंपॉर्टेंट पार्ट्स मेंशन करने होते हैं, जैसे कि न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, आपका वैक्यूल्स, लाइसोसोम्स, माइटोकॉन्ड्रिया, बस आपने वो मेंशन किया, आपका डायग्राम कंप्लीट हो जाता है। ज़रूरी नहीं है एकदम सिमिलर स्ट्रक्चर बनाना होता है। मेरे इस स्ट्रक्चर में भी हर एक सेल ऑर्गेनेल प्रॉपर दिखाई पड़ रहा है। बस इसी तरीके से आपको प्लांट सेल बनाना है। बस प्लांट सेल में क्या होगा, एक बड़ा सा वैक्यूल बन जाएगा जो उसका फिफ्टी परसेंट स्पेस क्या करता है, फुल मतलब ले लेता है पूरा फिफ्टी परसेंट स्पेस, ठीक। Moving on to the next diagram जो कि है अगेन आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का। देखो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का जो डायग्राम आता है ना, वो अक्सर ऐसे पूछा जाता है कि explain the structure of endoplasmic reticulum along with the parts and give reason, या फिर ऐसे draw a well label diagram of endoplasmic reticulum by throwing some light by mentioning the function of rough endoplasmic reticulum या स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इस तरीके से draw a well label diagram या support your answer with the help of well label diagram. Endoplasmic reticulum पूरा एक्सप्लेन करने के लिए आ जाएगा और फिर उसके बाद वो आपको बोल देगा कि अपने एग्जाम्पल को सपोर्ट करो with the help of a well label diagram, जैसे कि ये है। तो चलो ठीक है, मैंने आपको बताया ही था कि क्या न्यूक्लियस जो होता है उसकी कंटिन्यूएशन में ही होता है। तो ये मैंने बना लिया न्यूक्लियस, जिसमें सेंटर में आपका क्या हो, सेंटर में नहीं बोलूंगी, एक डार्क सा न्यूक्लियोलस होता है जिसमें बहुत सारा जेनेटिक मटीरियल, हमें पता ही है जेनेटिक मटीरियल न्यूक्लियस में प्रेजेंट होता है। तो ये मैंने बना लिया उसका जेनेटिक मटीरियल। अब हमें शीट स्ट्रक्चर में क्या बनाना होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बनाना होता है। लो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बनाना स्टार्ट कर देते हैं हम लोग, ठीक है।
ठीक है, इसी तरीके से बना, बनाना होता है। एक साइड पे ही बना लो, जरूरी नहीं है दोनों साइड पे ही बनाना होता है। ठीक है, ये बन गया एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब हल, अ, बचे हुए पार्ट पे क्या बना लो, राइबोसोम्स बना लो इस तरीके से डॉट लाइक स्ट्रक्चर, और रेस्ट वाले पार्ट पे क्या बना लो, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। आधे पार्ट पे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बना लो, आधे पार्ट पे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इस तरीके से। ठीक है, तो हमारा ये हो गया रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और ये हो गया हमारा जिसपे आर ई आर नहीं था वो हो गया स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। बस और कुछ नहीं करना होता है, ऐसे ही बनाना होता है। ठीक है, देख लो सिमिलरली है कि नहीं है, जिसमें आपके ये जो ये दिख रहे हैं ये क्या है आपके राइबोसोम्स हैं जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे प्रेजेंट होते हैं, और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को मैंने ऐसे बना दिया है इस, इधर पे जहां पे मैंने राइबोसोम्स मेंशन नहीं करे हैं, तो वो हो गया स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसका मैंने बताया कि ये क्वेश्चन आपसे कैसे पूछा जाता है, वो आपसे पूछ लेगा describe the function and the role of endoplasmic reticulum inside the cell and support your answer with the help of well labelled diagram. तो इस तरीके से उसके सारे फंक्शंस, उसके पार्ट्स आपको मेंशन करने हैं और ऐसा ही एक वेल लेबल्ड डायग्राम आपको वहां पर बनाना है। देखो डायग्राम नीटली होना चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए, जरूरी नहीं है एकदम सिमिलर स्ट्रक्चर आप बना रहे हो। देखो मेरा स्ट्रक्चर भी एकदम सिमिलर नहीं है, लेकिन मेरा डायग्राम कैसा है, नीट एंड क्लीन है, पता चल रहा है कि राइबोसोम्स जो है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे प्रेजेंट है, तो मैंने उसको आर ई आर मेंशन कर दिया, और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे राइबोसोम्स नहीं मेंशन है तो मैंने उसको एस ई आर मेंशन कर दिया। बस इसी तरह ये, ये होती है जिसमें आप अगर राइट साइड पे डायग्राम बना, लेफ्ट साइड पे डायग्राम बना रहे हो तो लेबलिंग हमेशा राइट साइड पे करना, और अगर आप राइट साइड पे डायग्राम बना रहे हो तो लेबलिंग हमेशा लेफ्ट साइड पे करना, और with the help of your pencil ही करना। देखो पेंसिल से ही ड्रॉ करना डायग्राम, वो पेंसिल से, चाहे तो आप अपना एक ब्लू पेन यूज कर सकते हो लेबलिंग करने के लिए, लेकिन मैं आपको ये बोलूंगी कि डायग्राम की आउटलाइनिंग अगर आप ब्लू पेन से कर रहे हो तो चल जाएगा, लेबलिंग हमेशा पेंसिल से करना, ठीक है। तो इससे ना फर्क पड़ेगा, आपका डायग्राम बहुत नीट एंड क्लीन लगेगा, ठीक है। चलो moving ahead with the next question जो कि है स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस। ये बहुत सारे आप में से बच्चों ने ना मुझे अपना पेपर भेजा था स्कूल का, तो उसमें ना ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, मतलब लिटरली बहुत बार रिपीट हुआ है। तो मेक श्योर करना कि आप इस डायग्राम को अच्छे से प्रिपेयर करके जा रहे हो। तो अभी जस्ट हमने बनाया था, तो अभी हम आसपास में क्या करेंगे ना, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं ड्रॉ करते हैं, सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियस ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो न्यूक्लियस में क्या होता है भाई, बड़ा सा हमारा ये सर्कल जैसा न्यूक्लियस होगा जिसमें ये प्रेजेंट होता है न्यूक्लियोलस, ठीक है। ये क्या प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियोलस। और हमारा कंडेंस्ड फॉर्म में तो नहीं, लेकिन ऐसे बिखरे हुए फॉर्म में क्या प्रेजेंट होता है हमारा क्रोमैटिन मटीरियल।
ये क्या प्रेजेंट होता है? क्रोमैटिन मटेरियल, इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे ये आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम प्रेजेंट होता है। बीच बीच में जो स्पेस खाली होती है वो न्यूक्लियस के पोर होते हैं। क्या होते हैं? न्यूक्लियस के पोर होते हैं, न्यूक्लियोपोर जिनको हम बोलते हैं, ठीक है। ये हो गया। अब इसको क्या कर दो, लेबल अप कर दो। लेबल करने के लिए हमने बताया ही था कि ये आपका क्या है, क्रोमैटिन मटेरियल है, ठीक है। ये क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, ठीक है। ये न्यूक्लियस का पोर है। इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियोप्लाज्म। जैसे साइटोप्लाज्म होता है वैसे लिक्विड जो मैट्रिक्स प्रेजेंट होता है उसको न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हैं। ये क्या हो गया, न्यूक्लियोलस हो गया हमारा, ठीक है। आ गया समझ में? बस यही है। न्यूक्लियर एनवेलप मेंशन कर दी, न्यूक्लियर पोर मेंशन कर दिया, न्यूक्लियस प्लाज्म, क्रोमैटिन मटेरियल और न्यूक्लियस न्यूक्लियोलस मेंशन कर दिया, ठीक है। सब तो मेंशन कर दिया, बस ऐसे ही डायग्राम बनाना है, आपके हाथ में आपके मस्त नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। तो मैंने बता दिया कि इसका क्वेश्चन आपसे कैसे पूछा जाता है। इसका क्वेश्चन अक्सर ऐसे पूछा जाता है कि, uh, describe the structure and the function of nucleus and how the nucleus helps in the production of या सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन। तो प्रोटीन के सिंथेसिस ऐसे करता है कि भाई ये जो डीएनए मटेरियल होता है ना, जेनेटिक मटेरियल, ये ऐसे जीन्स प्रेजेंट होते हैं जो कि प्रोटीन के सिंथेसिस में हेल्प करते हैं। तो इसीलिए आपका न्यूक्लियस भी प्रोटीन के सिंथेसिस में हेल्प करता है। और साथ साथ में ये जो न्यूक्लियोलस होता है ना, आपका डार्क सा स्ट्रक्चर जो प्रेजेंट होता है, ये राइबोसोम्स की सिंथेसिस करता है। और हमें पता है कि राइबोसोम्स क्या होते हैं, they are the protein factories, ठीक है। वो क्या होते हैं, प्रोटीन की फैक्ट्रीज होते हैं। तो बस इसी तरीके से आपको डायग्राम ड्रॉ करके आना है, ठीक, समझ गए। चलो moving ahead to the next diagram, भाई माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया का डायग्राम और, अ, आपके पूरे चैप्टर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं तो ये कहूँगी स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस से के बा-, अ, आपका, अ, स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है आपका वो, अ, माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर होता है। किसका स्ट्रक्चर होता है? माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर होता है। तो मेक श्योर करना कि आप इसको पढ़ करके अच्छे से जा रहे हो। चलो तो बिगिन करते हैं एक बार। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है? हमारा डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है, डबल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है इसमें, तो डबल मेम्ब्रेन बना लेते हैं। आई, पूरा डायग्राम ही रफ हो गया बाबा, है ना, ठीक है। दो मेम्ब्रेन हो गई, एक इनर मेम्ब्रेन एक आउटर मेम्ब्रेन। अब इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं? फोल्ड्स प्रेजेंट हो, तो भाई फोल्ड्स बना लो।
ठीक है। अब इनके पास अपना खुद का क्या प्रेजेंट होता है, डीएनए भी प्रेजेंट होता है और राइबोसोम्स भी प्रेजेंट होते हैं। तो डीएनए बना लो भाई, यहाँ पे ये बना लिया डीएनए। अब क्या बना है हमारा, राइबोसोम्स, तो राइबोसोम्स बना लो ऐसे, ठीक है। चलो तो अब इसको लेबल अप कर लेते हैं एक बार। हमने राइबोसोम्स बना लिए, आउटर मेम्ब्रेन बना ली, इनर मेम्ब्रेन बना ली, डीएनए बना लिया, ठीक है। बना लिया कि नहीं बना लिया, सॉरी डीएनए नहीं बनाया, ये बन गया हमारा डीएनए। अब इसको हम क्या कर लेते हैं, एक बार लेबल कर लेते हैं ग्रीन पेन से, ठीक है। देखो बाहर वाली क्या हो गई, आउटर मेम्ब्रेन हो गई, बाहर वाली क्या हो गई, आउटर मेम्ब्रेन हो गई, ठीक है। ये हमारे क्या हो गए, राइबोसोम्स हो गए, ठीक। उसके बाद क्या मेंशन करना है, डीएनए। ये लो यहाँ डीएनए मेंशन कर दिया। अंदर वाली क्या हो गई, इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। ये फोल्ड्स को हम क्या बोलते हैं, क्रिस्टे बोलते हैं। और ये जो रेड कलर के हैं ये हमारे ग्रैन्यूल्स हो गए। हो गया मेंशन, ठीक है। Inner membrane, outer membrane mention कर ली, इनर मेम्ब्रेन मेंशन कर ली, फोल्ड्स मेंशन कर लिए जिसको हम क्रिस्टे बोलते हैं। फोल्ड्स के अंदर डीएनए प्रेजेंट था, डीएनए मेंशन कर लिया, राइबोसोम्स प्रेजेंट थे, राइबोसोम्स मेंशन कर दिए, ये ग्रैन्यूल्स बनाए थे, ग्रैन्यूल्स भी मेंशन कर दिए। तो भाई इसी तरीके से डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर माइटोकॉन्ड्रिया का बनाना है। अब देख सकते हो मेरा डायग्राम और बुक का डायग्राम कितना डिफरेंट डिफरेंट लग रहा है, बुक का डायग्राम कितना नीट एंड क्लीन लग रहा है, डायग्राम मेरा भी नीट एंड क्लीन है, लेकिन स्ट्रक्चर मैंने थोड़ा सा डिफरेंट बना लिया। लेकिन जरूरी नहीं है, इससे फर्क नहीं पड़ता है कि स्ट्रक्चर एकदम सेम टू सेम होना चाहिए। आप स्ट्रक्चर ऑलमोस्ट सिमिलर बना रहे हो लेकिन आप एकदम लिटरली बुक की तरह नहीं छाप सकते हो, ठीक है। बस नीट एंड क्लीन होना चाहिए, हर एक पार्ट्स प्रॉपरली मेंशन अप होने चाहिए with the help of your pencil. Pencil से डायग्राम ड्रॉ करना कोशिश करके, अगर आप लेफ्ट राइट साइड पे डायग्राम ड्रॉ कर रहे हो तो लेबलिंग लेफ्ट पे करना, और लेफ्ट पे अगर बना रहे हो तो राइट पे लेबलिंग करना, इसी तरीके से ही लेबल करना, अदरवाइज सब गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया का डायग्राम भी इंपॉर्टेंट है। लास्ट में आपका जो डायग्राम इंपॉर्टेंट है वो है प्लास्टिड का, जिसमें आता है सबसे important plastid, that is the chloroplast.
हमारा लास्ट में आ जाता है इंपॉर्टेंट सा डायग्राम क्लोरोप्लास्ट का, जो कि एक ग्रीन कलर का प्लास्टिड होता है। ये मेनली हेल्प करता है फोटोसिंथेसिस में। तो भाई इसका डायग्राम भी इंपॉर्टेंट है और ये भी डायग्राम कैसा होता है, डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है ये भी। तो डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर बना लेते हैं हम भी इसका। उप्स, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया स्ट्रक्चर। ठीक है, इसमें कॉइन्स प्रेजेंट होते हैं इस तरीके से। एक कॉइन को हम लोग थाइलाकॉइड बोलते हैं और बहुत सारे स्टैक्स जब हम अरेंज कर देते हैं तो हम उसको ग्रैना बोलते हैं इस तरीके से। ठीक है, बस ये प्रेजेंट होता है। क्लोरोप्लास्ट का खुद का डीएनए प्रेजेंट होता है, तो एक डीएनए बना लेते हैं। ठीक है, दो डीएनए बना लो चाहो तो, बस और कुछ नहीं, डीएनए बना लिया। चाहो तो स्टार्च का ग्रेन्यूल भी बना लो इस तरीके से। मेनली आपको डीएनए मेंशन करना है, थाइलाकॉइड, ग्रैना और स्ट्रोमा लेमेली। थाइलाकॉइड हमने बना ली, ग्रैनम हमने बना लिया, ये जो कनेक्शन होता है उसको हम स्ट्रोमा लेमेले बोलते हैं। हमने क्लोरोप्लास्ट का डीएनए बना लिया, आउटर और इनर मेम्ब्रेन बना ली और छोटे छोटे ड्रॉप्स वाले आप क्या बना लो, राइबोसोम्स बना लो। ठीक है, बस इसको मेंशन कर लेते हैं। ये हो गया हमारे ribosomes. These are starch granules. ये एक हमारा थाइलाकॉइड हो जाता है और पूरे को हम लोग ग्रैना बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ये पूरे को हम लोग ग्रैना बोलते हैं। ग्रैना या फिर ग्रैनम कुछ भी बोल सकते हो आप। ये जो कनेक्शन होता है इसको हम लोग लेमेले बोलते हैं। ठीक है, ये हमने डीएनए बनाया था और राइबोसोम्स हमने मेंशन कर लिए। ठीक है, और जो लिक्विड प्रेजेंट होता है उसको हम लोग स्ट्रोमा बोलते हैं। जो इसके अंदर लिक्विड प्रेजेंट होता है उसको स्ट्रोमा बोलते हैं। ये जो कनेक्शन होता है उसको हम लेमेला, एक, अ, को एक कॉइन को हम लोग थाइलाकॉइड बोलते हैं, सारे कॉइन के स्ट्रक्चर को हम लोग ग्रैनम बोलते हैं। डीएनए बना लिया, सब कुछ बना लिया, बस इसी तरीके से पूरा क्लोरोप्लास्ट का डायग्राम बनेगा। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा कि फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ से कौन-कौन से डायग्राम आपको अब एग्जाम में प्रिपेयर करके जाने हैं। तो भाई इन डायग्राम्स को प्लीज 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 मत छोड़ करके जाना, अच्छे से प्रिपेयर करके जाना। तो अगर सेशन पसंद आया हो जरा फटाक से एक थम्स अप दे दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और अगर अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो जरा लिंक जो है सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, उसको ज्वाइन कर सकते हो ताकि आपसे मेरे सारे अमेजिंग सेशन के नोटिफिकेशन मिस आउट ना हो जाएं। तो सेशन पसंद आया हो तो फटाक से एक थम्स अप दे दो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। अब हम फिर मिलेंगे चलते चलते ऐसे ही नेक्स्ट अमेजिंग सेशन में। तो bye bye and take care.